नमस्कार, Lunar Astro में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है लगन। लगन जो है ना वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट Manager है। मैंने उन बारह घरों के अंदर हर घर को एक नाम दिया, क्योंकि क्या होता है कि जब आपका रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं ना हर घर के लिए, तो आपको बहुत याद करने में बहुत आसानी होती है, प्रेडिक्शन में आसानी होती है। आपका पर्सनालिटी कैसे डेवलप होता है, आपको कौन से लोग हेल्प करते हैं, ये सब का सब लगन की पोजीशन पर डिपेंड करता है कि Lagna Lord कहाँ जाके बैठा है। मैं आपको एक डिक्टम बताता हूं कि लगन का मालिक दस में हो, ऐसे व्यक्ति काम नहीं कारनामे करते हैं, इनका नाम हमेशा रहेगा, क्योंकि ना लगन का जो मालिक है ना वो बहुत ताकतवर है और वो ऐसे घर में आके बैठ गया है जो कि बहुत सबसे ताकतवर घर है, कर्म है। वहां पर ना उसका नाम दुनिया में होना ही होना है। लगन का मालिक दसवें घर में, पर इसका मतलब ये नहीं कि बाकी लोगों का नाम नहीं होगा। रीजन बीइंग is कि अगर कोई ये समझ ले कि इस काम को करने की वजह से ही मेरा नाम होना है, इस काम को करने में मेरे को बहुत सारी बाहर से मदद मिलने वाली है, तो क्या होगा कि आपको ना ऑटोमेटिकली वो काम बहुत नेचुरली आएगा, आपकी पर्सनालिटी डेवलप होती चली आएगी। पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए ना हर किसी का अपना अपना तरीका है, हर किसी का अपना अपना लर्निंग फेज है। तो आप कभी भी देखिएगा जब भी कभी स्टोन्स बनाए जाते हैं ना तो बोला जाता है लगन का स्टोन पहनने से पूरी का पूरी लाइफ अपलिफ्टमेंट हो जाता है। उसका रीजन ये है कि कॉन्फिडेंस आ जाता है, पर्सनालिटी डेवलप हो जाती है। पर्सनालिटी डेवलप मतलब कि आपका पूरा डेवलपमेंट, आपके अंदर का कॉन्फिडेंस, आप किस तरीके से बात करते हैं, वो कब होगा जब लगन के मालिक को ताकत मिल जाएगी। तो इस वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, लगन का मालिक बारह घरों के अंदर कैसे काम करता है उसको देखेंगे। लगन का मालिक इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि ना आप देखिए कि लोग जब एस्ट्रोलॉजर्स के पास आते हैं ना तो वो प्रॉब्लम्स नहीं बताते, वो बाय प्रोडक्ट्स बताते हैं। वो बोलते हैं मेरा जॉब नहीं है, बोलते हैं कि मैं बिजनेस में मेरे को लॉस हो रहा है, वो मेरे बोलते हैं कि मैरिज का इशू है, बच्चे के साथ प्रॉब्लम है। वो जो कुछ भी बता रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ बाय प्रोडक्ट्स हैं। Ninety percent time, ninety percent by products होते हैं। सिर्फ दस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके लाइफ में कोई और प्रॉब्लम होता है जिसको स्पेशल अटेंशन चाहिए होता है। उसी तरीके से जब कभी भी आप ये देखेंगे कि कोई व्यक्ति ने अपनी लाइफ में बहुत अच्छा काम किया है और वो बहुत स्मूथली कंफर्टेबल होकर काम कर रहा है, उसका जो सबसे बड़ा रीजन ये है कि उसके ना पर्सनालिटी के अंदर वो एनर्जी मिल गई है, उसको वो सपोर्ट मिल गया है Lagna Lord का कि उसकी पूरी पर्सनालिटी के अंदर डेवलपमेंट ऑटोमेटिकली होता चला गया। तो ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट Manager ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, पूरे के पूरे चार्ट को अपलिफ्ट कर देता है।
और सबसे ज्यादा अपलिफ्ट करता है उस हाउस को, उस घर को जहां पर जाकर बैठता है। जैसे कि एक चार्ट आया, Lagna Lord seventh house, Cancer ascendant, Lagna lord seventh house, moon Ketu seventh house, और उसके ऊपर बहुत सारा मैलेफिक इफेक्ट। अब इस व्यक्ति की लाइफ का सारा का सारा ट्रबल ना सिर्फ और सिर्फ मैरिज, रिलेशनशिप और अपने आप को शोकेस करने से रिलेटेड है। ये जब तक इसके ASCENDENT को ताकत नहीं मिलेगी, इसका पर्सनालिटी डेवलप भी नहीं होगा। मतलब इस केस के अंदर बहुत सारे सेक्सुअल अब्यूज भी है, क्योंकि Lagna Lord सेवेंथ हाउस में गया है, केतु के साथ है, मैलेफिक इफेक्ट्स है। इसकी लाइफ का मेजर प्रॉब्लम यहां पर है। आपने अपना प्रेडिक्शन कभी भी स्टार्ट करना हो, आप यहां से भी स्टार्ट कर सकते हैं। Lagna Lord कहां जा रहा है, कैसा पर्सनालिटी रहेगा बंदे का, लगन में क्या बैठा है। लगन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका रीजन ये है कि जब क्षितिज मिलता है ना, उस पर्टिकुलर टाइम पे, उस पर्टिकुलर डिग्री पे आप पैदा हुए हैं, और सारे डिविजनल चार्ट्स का लगन ही सारी सारी चीजें मैटर करता है। तो Lagna Lord जब भी लगन में रहेगा, सबसे पहला केस बहुत अच्छा हो सकता है, बहुत बुरा हो सकता है। रीजन क्या है कि अगर किसी घर का मालिक उसी घर में बैठ जाए और उसके ऊपर कहीं से भी मैलेफिक इफेक्ट्स आ जाए, तो ये मान के चलिएगा कि उसको ना कहीं और से सपोर्ट मिलेगा नहीं। इसके अपोजिट अगर Lagna Lord कहीं और बैठा है किसी और घर के अंदर और यहाँ पे मैलेफिक इफेक्ट्स हैं घर के ऊपर, तो एटलीस्ट Lagna Lord को एनर्जी कहीं और से मिल सकती है, उसका आपके पास फिर भी रास्ता रह जाता है। पर Lagna Lord लगन में ही बैठा हो, लगन का मालिक लगन में ही बैठा है, उसके ऊपर बहुत सारे नेगेटिव इफेक्ट्स आ जाएं, तो समझ लीजिएगा कि पर्सनालिटी ना ये व्यक्ति की जिंदगी में बहुत सारी परेशानियां आएंगी, कठिनाइयां आएंगी, और उसी को पार करने में इसका पूरा लाइफ बीत जाएगा। अगर इसमें बोथ मैलेफिक और बेनिफिक इफेक्ट्स आ जाएं तो कभी खुशी कभी गम, डिपेंड की दशा कौन सी चल रही है, पर ट्रबल रहेगी। लगन में बेनिफिक बैठा हुआ हो, बेनिफिट्स देखते हुए हो, लगन का मालिक अच्छी जगह पे हो, उसकी वजह से इस व्यक्ति को बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते चले जाएंगे, बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते चले जाएंगे, क्योंकि ना अभी इसको बहुत सारा सपोर्ट है। अब यहाँ पे ना नेक्स्ट लेवल पे आके आप जाके कहते हैं कि साइन कौन सा है, प्लैनेट कौन सा है और पर्सनालिटी डेवलपमेंट किस तरीके से होगा। लेकिन लगन का मालिक लगन में है ना, इसका मतलब ये है कि ये व्यक्ति को हर चीज खुद एक्सपीरियंस करनी होगी, उसके बाद जाके ना इसको विश्वास होगा। ये बहुत सारी गलतियां करेगा, उसके बाद इसको ना धीरे धीरे अकल आएगी। लगन का मालिक लगन में, इसका मतलब यह है कि सपोर्ट कहीं और से मिलेगा नहीं। Self made man, self made person, ego बहुत अच्छा, आत्मविश्वास बहुत अच्छा, और उसको बोलते हैं ना कि ऐसे व्यक्ति किसी से हेल्प लेते नहीं।
वो बोलते हैं कि मैं हेल्प कर दूंगा बाकी लोगों की, किसी और से हेल्प चाहिए नहीं। इनके लिए मांगना बहुत डिफिकल्ट काम है। जब कभी लगन का मालिक लगन में बैठा हो, ऐसे व्यक्ति को ना अपनी पर्सनालिटी डेवलप करने के लिए अपनी बॉडी का यूज करना चाहिए। मतलब जैसे कि एक्सरसाइज करना, रेगुलरली बॉडी के फिटनेस पे ध्यान देना, अपने प्रोग्रेस के ऊपर लगातार काम करना। लेकिन ना सपोज कीजिए यहाँ पे सैटर्न आ जाए, लगन का मालिक सैटर्न और सैटर्न लगन में बैठ जाए, तो ऐसा व्यक्ति ना कई बार कुंठित हो जाता है, क्योंकि सैटर्न के लिए प्लेस है नहीं। सैटर्न ना बहुत इंफीरियर प्लैनेट है। सैटर्न ना बोलता है कि मेहनत करते आना है, विजन बड़ा नहीं रखना, और उसकी वजह से ना कई बार ऐसे व्यक्ति डेवलप नहीं हो पाते। यहाँ पे अगर सैटर्न को सपोर्ट नहीं मिले किसी और प्लैनेट का, ऐसे व्यक्ति डेवलप नहीं हो पाते। यहाँ पे सैटर्न के साथ वीनस हो तो स्पाउस हेल्प करेगा, मार्स हो तो फ्रेंड्स सिबलिंग्स, इसका अंदर का एंगर है इसको हेल्प करेगा। पर प्लैनेट्स जो भी लगन का मालिक है, लगन में बैठा हुआ है, उसके सिग्निफिकेशंस यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंटली यूज करने हैं। लगन का मालिक जब कभी भी दूसरे घर में जाएगा, ऐसे व्यक्ति के लिए ना डेवलप होने के लिए, इसको डेवलप होने के लिए कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होंगी, जैसे कि food, family, finance, backup from family, ये सारी चीजें के बिना ये डेवलप हो नहीं पाएगा। इस व्यक्ति से फैमिली के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम होगा, फाइनेंस रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम होगा, इस सबसे पहले नीचे जाएगा। अब डिपेंडिंग ऑन प्लैनेट्स कि अगर प्लैनेट यहाँ पे मून है तो इमोशनली इसको सपोर्ट चाहिए फैमिली से, फ्रेंड्स से, तभी ना ये जाके डेवलपमेंट के फेज में जा पाएगा। यहाँ पे अगर प्लैनेट है मार्स तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा फैमिली की, कि मेरे को ना फैमिली का रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है और उसकी वजह से इसका डेवलपमेंट है। यहाँ पे Lagna Lord अगर मान लीजिए सैटर्न सेकंड हाउस में है तो फैमिली से पैसा बचाना कैसे है, मेहनत कैसे करनी है, फैमिली को प्रोफेशन कैसे स्टैब्लिश करके देना है, ये सारी चीजें ना Lagna Lord सेकंड हाउस के अंदर। लेकिन प्लैनेट से कारक और राशि के जो सिग्निफिकेशन है वो जरूर यूज कीजिए। पर मोटा मोटा जब आप कभी भी ऐसे लोगों को पर्सनालिटी डेवलपमेंट देखेंगे, family will play major role. Lagna lord third house में हर चीज को खुद से मेहनत करना, सीखना, और पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगा कैसे, स्किल सेट्स की वजह से, शॉर्ट ट्रैवल्स की वजह से, क्योंकि थर्ड हाउस किस चीज का है, ट्रैवलिंग का है, शॉर्ट हाउसेस का है, स्किल्स का है, स्टोरीज का है, कहाँ। और ये जो घर है ना सिबलिंग्स का है, तो सिबलिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, अच्छे या बुरा, डिपेंड ऑन कि मान लीजिए Lagna Lord थर्ड हाउस में है, थर्ड लॉर्ड डेबिलिटेड है, तो सिबलिंग्स के बिहेवियर की वजह से इस बंदे की पर्सनालिटी चेंज होती चली जाएगी।
Lagna Lord थर्ड हाउस में है, कुछ एक छोटा सा स्पोर्ट्स सीखा, लाइक एक चार्ट था, सैटर्न केतु लग्न, सैटर्न है ना, बिजनेस है, केतु बैठा है, नहीं चलने दे रहा, तो क्या कर लीजिए, बैडमिंटन खेलना सीख लीजिए। बैडमिंटन खेलने से होगा क्या ना कि आपके कदम चलेंगे, हाथ चलेगा, स्पोर्ट्स खेलोगे, स्किल आएगा, शार्पनेस आएगी स्किल के अंदर। आप जब कोई भी ऐसा छोटा सा काम करते हैं ना, जैसे आप बैडमिंटन खेलना सीखते हैं या आप कलरिंग करना सीखते हैं, कुछ भी स्किल कर रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, अपने आप को प्रिसाइज कर रहे हैं और ब्रेन को ट्रेन कर रहे हैं कि ड्राइविंग ऐसे करनी है, राइटिंग ऐसे करनी है। तो जब आप नई नई गाड़ी चलाना सीखते हैं तो आपको बताते हैं ना, इंस्ट्रक्टर बताता है कि दो लाइनों के बीच में कैसे पार्क करना है, पैरेलल पार्किंग कैसे करनी है। आप रिफाइन होते जाते हैं over a period of time. उसी तरीके से जब भी थर्ड हाउस में प्रॉब्लम हो, थर्ड हाउस के प्लांट का प्रॉब्लम हो, क्या करना है, ड्राइंग सीखना है। ड्राइंग किस लिए, वीनस, वीनस मरकरी। पोइट्री किस लिए, वीनस मरकरी। कोई प्लांट स्लगिश है जैसे कि सैटर्न, तो टेनिस खेलना है, बैडमिंटन खेलना है, क्रिकेट खेलना है। गाना गाना सीखना है किसके लिए, शुक्र बुध के लिए, ठीक है। मार्स लेकर सीखना है, टाइकांडो सीखना है, जूडो कराटे सीखना है, जिम जाना है। आप धीरे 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 इंप्रूव करते हो। और साइन का बहुत महत्व है। अगर जेमिनाई का मार्स है तो आप जिम नहीं जाओगे, तो मैं बोलूंगा पोइट्री लिखो और अग्रेसिव पोइट्री लिखो, आप अच्छा लिख सकते हो, देशभक्ति पे लिखो, बहुत अच्छा लिख पाओगे। तो आपको ना देखना है कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट करने के लिए थर्ड हाउस को कैसे यूज करना है। अब जितना करोगे ना, देखना आपका पर्सनालिटी निखर के आएगा आपका ना। और एक बार आपका लगन का मालिक डेवलप होना चालू हुआ ना, आपने उसको फ्यूल दिया, ये जितने भी रेमेडीज है ना, ये फ्यूल है, आपने एक बार इसको फ्यूल दिया ना, पूरा चार्ट अपलिफ्ट हो जाता है। फिर जो बाकी सब चीजें हो रही है वो बाय प्रोडक्ट है। आप बोल रहे हो पैसा आ रहा है, फेम आ रहा है, जॉब अच्छा चल रहा है, घर में मूड अच्छा है, ये सारा का सारा उसका बाय प्रोडक्ट है। और यही एनर्जी आप अपने अंदर क्लॉक करके बैठ जाओगे तो जितनी चीजें आप नीचे लेके जा रहे हो, क्योंकि आपका पर्सनालिटी नहीं है ना। आप दस दिन खेलने जाते हो ना, आप दस दिन जिम जाते हो, आप दस दिन ड्राइंग करते हो, आप गाना लिखते हो, कॉन्फिडेंस अलग लेवल पे शूट करता है। ब्रेन जो है ना ऐसे हार्मोन्स जनरेट करता है जो खुशी पैदा करते हैं, तब कॉन्फिडेंस आता है। और जब कॉन्फिडेंस होता है ना इंसान में, तो उसको बहुत सारी चीजें बहुत क्लियर होती है कि हाँ देख लेंगे, परेशानी नहीं है। Lagna Lord फोर्थ हाउस में, कंफर्ट, मदर, होम, लैंड, ऐसे लोगों के लिए घर के अंदर रहना, कंफर्ट से रहना, घर ना छोड़ के जाना। ऐसे Lagna Lord फोर्थ हाउस में घर छोड़ना मुसीबत है, घर के अंदर ही रहना है। और इन लोगों के लिए ना जो एक होमली एनवायरनमेंट है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
इन लोगों के घर का जो कंस्ट्रक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है। इन लोगों के लिए आसपास का जो एटमॉस्फेयर है, शांति होना। इन लोगों का घर है आप ऐसी जगह पे दे दीजिए जहां पर ना बहुत सारा शोर हो, ये लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे। घर के अंदर एनवायरनमेंट के अंदर प्रॉब्लम हो, डिस्टर्ब हो जाएंगे, पर्सनालिटी डेवलप नहीं होगा। Lagna Lord फोर्थ हाउस में हो, ऐसे व्यक्ति को ना कंस्ट्रक्शन करते रहना चाहिए, कुछ ना कुछ, कोई ना कोई ऐसा काम करते रहना चाहिए जिससे ना वो मार्स को, अगर वो मार्स Lagna Lord मार्स है, फोर्थ हाउस में है, कैंसर के साइड में डेबिलिटेड है, तो ऐसे व्यक्ति को ना डीप ब्रीदिंग्स करते रहने चाहिए लगातार। ऐसे व्यक्ति को लगातार मार्स को सपोर्ट करने के लिए कंस्ट्रक्शन और घर के अंदर के बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो इसको होते हैं ना मैकेनिकल वर्क, वो करते रहना चाहिए। वैसे भी इनकी हैबिट्स होती है। पर Lagna Lord फोर्थ हाउस में ड्राइविंग इज वंडरफुल स्किल, अपने व्हीकल का बहुत ध्यान रखिए। Lagna Lord फोर्थ हाउस में खाना बांटने में बहुत ध्यान रखिए, अपने सोने का टाइम बिल्कुल मेंटेन कर लीजिए। घर के अंदर पेंटिंग्स, जितनी भी चीजें आप हो सकते हैं ना कि एंट्रेंस से लेकर एंड तक, फ्लावर्स, पेंटिंग्स, आप जितना अच्छा बनाते जाएंगे, जितना ज्यादा क्लीन करते जाएंगे, आप ध्यान रखिएगा आपकी पर्सनालिटी उतनी ही ज्यादा अच्छी निखर के आएगी। कभी भी इन लोगों को गाड़ी लेते वक्त, घर लेते वक्त दोबारा नहीं सोचना, क्योंकि ना इनके बैक ऑफ द माइंड में जब तक वो नहीं आएगा ना तब तक ना कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। एक और चीज है, फोर्थ हाउस मासेस का है। आप जितना ज्यादा मासेस के अंदर जाके काम करेंगे, लोगों के लिए काम करेंगे, समाज से एक न-, जिसको जहाँ पे जुपिटर एग्जॉल्टेड होता है, बोलते हैं ना सामाजिक व्यवस्था के अंदर आप जितना भागीदार बनते जाएंगे, चाहे वो धार्मिक वजह से हो, चाहे वो राजनीतिक वजह से हो, उतना ज्यादा ना आपको कॉन्फिडेंस आता जाएगा, जितने ज्यादा लोग आपको जानते जाएंगे। Lagna Lord फिफ्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस क्या है? बच्चे, एजुकेशन, विजन, पढ़ाई और एक बहुत कम काम करना लेकिन मेजर डिसीजंस लेना, क्योंकि फिफ्थ हाउस ना बहुत लेजी हाउस है। फिफ्थ हाउस में ज्यादा काम नहीं कर सकते। इन लोगों का पर्सनालिटी कैसे डेवलप होता है? जब ये मेजर डिसीजंस लेते हैं, जब ये बाकी सब लोगों के डिसीजंस लेते हैं। Lagna Lord फिफ्थ हाउस में जब तक आप बच्चों के लिए काम नहीं करेंगे, आप एक घंटा बैठ के बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे, Lagna Lord फिफ्थ हाउस में जब तक आप कुछ नया नहीं सीखेंगे, जब तक आप कुछ एक नई पॉलिसीज नहीं लेके आएंगे, दूसरों के लिए रूल्स, शांति स्थापित करने के लिए रूल्स नहीं बनाएंगे। तो रूल्स कैसे बनाने हैं कि जब कभी भी आपको ये लगे आपका बिजनेस ठीक नहीं चल रहा हो, Lagna Lord फिफ्थ हाउस में आपका पर्सनालिटी डेवलप करवाना है। अब फिफ्थ हाउस में देखिए कि बुक्स पढ़ना, नया कुछ नया सीखना, विजन देना, ये सब चीजें हैं। आपकी पर्सनालिटी डेवलप इसी तरीके से होगी। तो जब तक आप अपने आने वाली जनरेशन को इंश्योर नहीं कर देते कि ये आपको करना है, तब तक ना आपका पर्सनालिटी डेवलप नहीं होता। ऐसे लोगों को लगातार, और फिफ्थ हाउस में एक, एक और उसका बहुत मेजर सिग्निफिकेशन है, वो है टेम्पल। पांचवें घर में ना जितनी भी सामाजिक व्यवस्थाएं हैं, सरकारी, सामाजिक, न्यायिक, वो सबको, सबके अंदर आपका कंट्रीब्यूशन थोड़ा बहुत चाहिए। जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स है फिफ्थ हाउस, कि सब कुछ थोड़ा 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 आना चाहिए सिर्फ सुपरविजन के लिए। Lagna Lord सिक्स्थ हाउस में, मैं अभी भी ऑफिस में ना कुछ किसी ने एक रेमेडी दिया कंसल्टेंट ने कि आप ना हर महीने कम से कम हजार रुपए का राशन पूर्णिमा पे डोनेशन कीजिए। उन्होंने कहा ये बहुत ज्यादा है, महंगा है, और ऐसा नहीं है कि मतलब ये अच्छे परिवार से आते हैं, ये बहुत, इनको पैसे का दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम क्या है कि डोनेट नहीं करना चाहते हैं। इससे कहीं ज्यादा पैसा ये लॉयर्स को ऑलरेडी दे रहे हैं। इनका पर्सनल डेवलपमेंट कहाँ से हो रहा है? लॉयर्स की वजह से हो रहा है। ये इतनी बार कोर्ट में उन्होंने चक्कर काटे हैं, इतने सालों से केस लड़ रहे हैं, ये लॉयर बन चुके हैं, उन्होंने एलएलबी कर लिया है इस चक्कर में, लेकिन ये डोनेशन नहीं करना चाहते हैं। देखो सिक्स्थ हाउस में डेप्ट कलेक्टर है, Lagna Lord सिक्स्थ हाउस में गया है ना, आपको या तो आराम से दे दो डॉक्टर को पैसे, डॉक्टर्स को पैसे दोगे, एस्ट्रोलॉजर्स को दोगे, लॉयर्स को दोगे, जितने भी सिक्स्थ हाउस के लोग हैं जो आपके प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, उनको, उनकी वजह से आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। आप या तो आराम से दे दो, हर महीने डोनेशन करते रहो, या फिर ना इवेंचुअली क्या होगा, आपको लॉयर्स के इसको पैसे देना पड़ेगा, डॉक्टर्स को देना पड़ेगा, और डॉक्टर्स तो फिर दूसरे तरीके से लेते हैं ना, लॉयर्स भी दूसरे तरीके से लेते हैं कि वो चीर फाड़ होती है बॉडी की, आप अल्ट्रासाउंड साउंड कराने आओगे, अल्ट्रासाउंड में ज़्यादा पैसा लगता है मेरे ख्याल से, पाँच महीने का पैसा एक बार में ले लेते हैं वो, जितना हम संक्रांति भी बोल रहे हैं कि आप ना हर बार ये, ये कैसा रूल है ना, पूर्णिमा अमावस संक्रांति डोनेशन करना ही करना है। जब तक आप कर रहे हो ना, आपकी लाइफ में से बहुत सारे ट्रबल्स ना ऑटोमेटिकली वैनिश होते रहते हैं, क्योंकि ये कर्जा है सन का, मून का, इन तीन दिनों पे डोनेशंस करने हैं। तो आप ज्यादा नहीं कर सकते ना, एक खीर बना लीजिए कटोरी के अंदर, वो डोनेट कर लीजिए। पूर्णिमा पे क्या करना है, पूर्णिमा पे खीर देनी है, अमावस पे खीर देनी है। तो सिक्स्थ हाउस ना इसी तरीके से पर्सनालिटी डेवलप रहेगा जब तक आपके ऊपर ट्रबल्स नहीं आएंगे। ध्यान रखिएगा, ट्रबल्स की वजह से आपकी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आएंगे। ये लाइफ का पैटर्न बन जाएगा कि हर एक छोटी से छोटी चीज भी ना प्रॉब्लम बन जाएगी। पर पता है ऐसे लोग ना Lagna Lord सिक्स्थ हाउस में बुरा लग रहा हो, पर इनको ना जॉब बहुत अच्छी मिलती है।
अगर सिक्स लॉर्ड ठीक ठाक बैठ जाए गवर्नमेंट जॉब्स आ जाते हैं। Lagna Lord सिक्स हाउस में अगर कहीं से भी रॉयल प्लान्स बन जाए तो गवर्नमेंट जॉब के बहुत अच्छे चांसेस दे जाता है, बशर्ते कि दशांश में लगन का कनेक्शन सूर्य या चंद्र से बन रहा हो, रॉयल प्लांट से बन रहा हो, गवर्नमेंट जॉब दे देता है। क्योंकि सिक्स हाउस सर्विस का है, तो लोगों की सर्विस नहीं छूटती, आपको करनी ही है। इसी सर्विस की वजह से ही पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। Lagna Lord सेवेंथ हाउस में अपोजिट पार्टनर्स, सेक्सुअलिटी, शादी, इनकी वजह से अच्छे या बुरे डिपेंडिंग ऑन कि आपका प्लैनेट कैसा बैठा है, उसकी वजह से पर्सनालिटी का डेवलपमेंट करेगा। ऐसे लोगों को मैं बोलता हूँ शादी जरूर अटेंड करनी है दूसरे लोगों की, क्योंकि जितनी बार आप शादी में आते हो, relationships में आते हो, दूसरों की पार्टनरशिप्स मैच करवाते हो, एक बंदे को एक आपकी वजह से जब दो लोग मिलते हैं, इवेंचुअली फायदा आपको होना है, क्योंकि Lagna Lord सेवेंथ हाउस में है, ये आपको कई गुना रिटर्न होना है। और अगर आपकी वजह से कई लोगों का ब्रेकअप हो रहा हो, वैसे भी ना जो दस पाप है ना, उनमें सबसे बड़ा पाप जो है वो दूसरे की निंदा है, पर निंदा है। कभी भी भूल के मत कीजिएगा, आप ध्यान रखिएगा आप किसी और के पाप ले रहे होते हैं। आप कह के देखिए किसी और को कुछ भी जो आपको दिल कर रहा हो, विद इन फ्यू मंथ्स वो आपके साथ होने लग जाएगा। बहुत ध्यान से बात कीजिएगा। Lagna Lord सेवेंथ हाउस में है, अगर आपके दिल में इंटेंशन है कहीं से भी कि मेरी जैसे किसी का ब्रेकअप हो जाए, दो पार्टनर्स अलग हो जाएं, कुछ ऐसा हो जाए, आपके साथ बाकायदा ऐसा होने वाला है, तो भूल के भी मत कीजिएगा। दूसरों की निंदा सुनना और करना मतलब इससे ज्यादा यूजलेस कुछ नहीं है। अपने पर फोकस कीजिए। जब आप परफेक्ट हो जाए ना, आपको लगे आप भगवान के बहुत करीब हो गए, तब आप कह सकते हैं कि हाँ बाकी किसी में परेशानी है। तब तक ना किसी और को पॉइंट आउट मत कीजिए, आप इस लायक नहीं है। हम में से कोई भी इस लायक नहीं है कि किसी और को पॉइंट आउट कर सकता है। Lagna Lord एट्थ हाउस में तो कई बार जन्म होगा, और मैं बोलता हूँ कई बार जन्म होगा, इसका मतलब क्या है कि कई बार लाइफ में चेंजेस होंगे, जगह बदलेगी, फॉरेन सेटलमेंट्स होंगे, और इसलिए कई बार हर बार लगेगा कि अब जिंदगी ना जीरो से स्टार्ट हो रही है। ऐसे व्यक्ति को अपनी लाइफ में डेवलपमेंट्स लाने के लिए मोह नहीं रखना चाहिए किसी भी चीज से। आपको ना लगातार अष्टावक्र गीता ये पढ़नी है, भगवत गीता पढ़नी है, ये बोलते हुए कि यहाँ पे कुछ भी किसी से भी मोह नहीं रखना। वो प्लैनेट का जो सिग्निफिकेशन है ना, शुक्र अगर है ना आठ में, बीवी इसलिए ही आएगी क्योंकि उसने मारना है, उसने आपको पुराने वाले को मार के नया पैदा करना है। सूर्य अगर आएगा तो वो बताएगा कि फादर बताएंगे कि बस तू जैसा भी है तेरे को मैं बिल्कुल बदल के जाऊंगा। सरकार के से ट्रबल्स आनी ही आनी है, बॉस के से ट्रबल्स आनी है। चौबीस साल की उम्र के अंदर आपको पता है ये, सॉरी बाईस और तेईस साल की उम्र के अंदर मेजर इवेंट देगा सूर्य। तो जब कभी भी आपको ये लगे आठवें घर के अंदर आप, जब कभी भी आपको लगेगा ना आप सेटल आउट हो गए, तभी चेंज आना चालू हो जाएगा।
ये इस घर की स्पेशलिटी है। तो आपका पर्सनालिटी डेवलप कैसे होगा कि आप जब डिटैचमेंट प्रैक्टिस करेंगे। दूसरी चीज, आप जब बार बार अपनी जगह बदलेंगे, हर बार आप उससे ऊपर जाएंगे। आठवें घर का कनेक्शन, ध्यान से सुनिएगा इस, इस सूत्र को, आठवें घर का कनेक्शन जिस भी घर से हो जाए वो घर कई बार मरता और जीता है। इसलिए आठवें घर का कनेक्शन अगर दसवें घर से हो जाए, ऐसा व्यक्ति जिंदगी में कई बार काम बदलता है और हर बार नया जन्म लेके आ जाता है। अब अच्छा होगा हर बार नया जन्म या और बेकार होता जाएगा, डिपेंड करता है कि उसका आठवें घर और दसवें घर का कनेक्शन में पावरफुल कौन है, वो रिजल्ट क्या दे रहे हैं। ये तो कनेक्शन है ना इसका, ये तो रिजल्ट है कि ये होगा। वो दसवें घर में का मालिक जिस तरीके से बैठा है, जो कि आपके प्रोफेशन का कारक है, वो क्या कहता है, वो कहां जाके बैठा, फायदा देगा या नुकसान, वो उस पर डिपेंड करता है। लगन का मालिक नौ में हो, लगन का मालिक जब भी नौ में जाएगा, आपके लिए जो एक सामाजिक न्याय है वो बहुत बड़ा चैलेंज बन के आएगा। परिवार को छोड़ना, नहीं छोड़ना, ये आपके लिए बहुत, परिवार की रीतियों को फॉलो करना या हटा देना, ये एक चैलेंज बन जाएगा। क्योंकि नौवां घर ना हर उस चीज का है जो कि आपको लगता हो कि समाज ने आपके ऊपर दी है। अब ये व्यक्ति या तो बिल्कुल उसको खत्म कर देगा या बढ़ा ले जाएगा, उसके लिए बहुत कट्टर हो जाएगा। इनके लिए नॉर्मल रहना बहुत मुश्किल है। पर ना इनको ये समझ जाना कि गाइडलाइंस, पर्सनालिटी डेवलप कैसे होगा, मंदिर जाके होगा, रिलीजन में होगा, और अच्छे तरीके से होगा या बुरे तरीके से, डिपेंड करता है कि लगन का मालिक नौ में कैसा काम कर रहा है। अगर वो नौवें घर में नीच का बन रहा है, मैलेफिक इफेक्ट्स में जा रहा है, तो आपने जितने भी बंधन है उन सबको तोड़ना है। पॉजिटिव इफेक्ट आ रहा है तो यही ना आपको ऊपर लेके जाएगा। और इसकी वजह से ध्यान रखिएगा, नाम होगा आपके लाइफ का जो नाम है ना, वो लगन का मालिक जिस घर में जा रहा है उसकी वजह से है। लगन का मालिक दस, सबसे इंपॉर्टेंट मालिक, पर्सनालिटी डेवलपमेंट किसकी वजह से हो रहा है, काम करने की वजह से, प्रोफेशन की वजह से। और वो लोग ना बहुत फॉर्चुनेट होते हैं जिनको अपने काम करने में बहुत मजा आ रहा होता है, क्योंकि इनका आपका अभी पूरा का पूरा पर्सनालिटी डेवलपमेंट कहाँ से हो रहा है, हर दिन हो रहा है, काम को नहीं सीखने में बहुत मेहनत करवाएगा, पर ना नाम दिलवाता है। लगन का मालिक ग्यारह, दोस्तों की वजह से, फायदे की वजह से, क्विक प्रॉफिट्स की वजह से, सिबलिंग्स की वजह से, और ये व्यक्ति हर किसी की हेल्प करने के लिए तैयार, आउट ऑफ द बॉक्स सोचने के लिए तैयार। लगन का मालिक इलेवन।
लगन का मालिक जब भी ट्वेल्थ जाता है, मैं हमेशा बोलता हूँ फॉरेन जाइए, आपका भाग्य वहीं जाके उदय होना है। जब तक आप अनकंफर्टेबल रहेंगे, ध्यान रखिएगा इस बात को, जब तक आप अनकंफर्टेबल रहेंगे तब तक आपको डेवलपमेंट होता रहेगा। जिस दिन जैसे कि ना इनको प्रोजेक्ट्स कैसे मिलेंगे, कहीं दूर जाके प्रोजेक्ट मिलेगा, बिल्कुल बियाबान मिलेगा, जो प्रोजेक्ट कोई नहीं करना चाहेगा वो करेंगे। बिजनेस भी ऐसा करेंगे जो जहाँ पे कोई सेटलमेंट नहीं होगा। फिर फाइनली क्या करेंगे, वो बिजनेस को ये लेकर आएंगे, प्रोफेशन को, जॉब को उस लेवल तक लेके आएंगे कि वो ठीक ठाक बन जाएगा। अब मान लीजिए यहाँ पे शुक्र है, लगन का मालिक शुक्र होता और वो बारहवें घर में बैठ जाता, तब आप क्या बोलते? या ये मान लीजिए एट्थ लॉर्ड ही होता, तब आप क्या कहते हैं इसके अंदर, या टेंथ लॉर्ड होता। तो मैं बोलता हूं कि देखिए जब आपका कनेक्शन Lagna Lord ट्वेल्थ में है, शुक्र है, तो जब कभी भी आपका जो डेवलपमेंट है, पर्सनालिटी का डेवलपमेंट है, वो शादी के बाद होगा, और तब होगा जब आपकी वाइफ की, आप अपनी वाइफ पे खर्चा करेंगे। आपकी वाइफ जब आपको लॉस देने लग जाएगी या फायदा देने लगेगी या एक्सपेंसेस वहां पे जाने लग जाएंगे, उसके बाद ना आपको सडनली बिजनेस के अंदर, आपकी पूरी पर्सनालिटी के अंदर बहुत बड़े चेंजेस आने चालू हो जाएंगे। क्योंकि कुछ बार बार करना है ही हारने का, उसके अंदर जीत है ही नहीं। लेकिन ना जब आप हारते वक्त भी ये सोच लेते हैं ना कि ये तो मेरी तरफ से दान गया है, और Lagna Lord ट्वेल्थ हाउस में शुक्र का दान है, शुक्र एग्जॉल्टेड होता है वहां पे। टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में हो या थर्ड लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में हो तो इंसान अपना स्किल भूल जाता है। टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में हो या शनि बारह हो, ऐसे व्यक्ति को अपना प्रोफेशन दान देना पड़ता है। सब कुछ करने के बाद सब कुछ करेगा, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेगा, बारहवें तक लेके जाएगा, उसके बाद कहेगा दान करना। आप जा तो आराम से दे दोगे या कोई ले लेगा। ये Lagna Lord in twelfth house का वो है। अगर आप अटैच रह गए उस चीज से, देखिए छह आठ बारह में अटैच नहीं होना, बारहवें घर में तो बिल्कुल नहीं होना, क्योंकि आठवां घर में तो फिर भी डिके था, यहाँ तो बिल्कुल मुक्ति है। आपको तो बिल्कुल हाथ खड़े करने हैं और बोलना है कि ठीक है कोई बात नहीं, दिया अभी दोबारा चालू करेंगे। क्योंकि जितना ज्यादा आप अटैच रहेंगे ना, आपका कर्म ये था कि आपने उस चीज को डेवलप किया था और उसको छोड़, उसको वहां से मुक्ति मिलनी थी। ये Lagna Lord in twelfth house का है। तो ये जो प्लैनेट्स है ना, लगन का मालिक, पर्सनालिटी डेवलपमेंट मैनेजर, आज हमने बात करी है इसके बारे में। नेक्स्ट टाइम हम आएंगे second house, second lord different houses में क्या करता है। तब तक ना आपके जितने भी क्वेश्चंस हो ना, अप्लाई करके देखो Lagna Lord किस घर में जा रहे हैं। फिर वो राहु केतु के साथ बैठता है तो क्या होता है, क्योंकि वो इंटरेस्टिंग केस स्टडी है।
Lagna Lord अगर राहु के साथ बैठ जाए तो इंस्टेबिलिटी दे दी ना उसने, पहली चीज उसने इंस्टेबिलिटी दे दी। उसने उस घर से रिलेटेड जितनी भी चीजें मटेरियलिस्टिक हैं आपको देगा, लेकिन तंग करेगा। Lagna Lord फोर्थ हाउस राहु में प्रॉपर्टी देगा, बकायदा देगा, पैतृक संपत्ति मिलेगी, पर आपको पैतृक संपत्ति मिलने के बाद आपको लगेगा ना मिले तो ज्यादा अच्छा। ये राहु का काम है। Lagna Lord टेंथ हाउस में राहु के साथ हो, आपको प्रोफेशन देगा, घर से बाहर ले जाके बहुत अच्छा प्रोफेशन देगा, लेकिन बाहर जाके दुनिया कहेगी बहुत बढ़िया है, आप कहोगे ना मिलता ज्यादा अच्छा था। ये राहु की स्पेशलिटी है कि जिसके साथ बैठ जाता है आपको बोलते हो कि ना मिलता तो ज्यादा अच्छा था। मिलता तो है, बहुत अच्छा मिलता है, लेकिन ना वो उसके अंदर ना राहु का इफेक्ट है, और राहु जो है ना सर पे है, बिना पॉइजन के नहीं मिलेगा, उस जहर को पीना आना चाहिए। Lagna Lord केतु के साथ बैठ जाए, कभी भी पूरा नहीं देगा जितना मांग रहे हो। अगर आपको लग रहा है ना आपका वर्थ लाख रुपए का है, आपका वर्थ इतने बड़े घर का है, उसका हमेशा आधा कर देगा, कहेगा इतना ही मिलेगा। और बहुत ज्यादा ना परेशानी के बाद देगा। केतु ना बिल्कुल आप जिसको बोलते हैं ना कि हर चीज करने के बाद भी नहीं देगा। परेशानी क्या है कि केतु ऐसा नहीं देता नहीं है, केतु देता है, आपको फील नहीं होता। तो आपको ना, मैं केतु के लिए हमेशा बोलता हूँ, केतु का इलाज क्या है, ग्रैटिट्यूड है। आप क्या कीजिए, जब भी जहां पे भी केतु बैठे ना, शुक्र के साथ तो स्पाउस के अंदर, मंगल के साथ तो हेल्थ के ऊपर, परिवार में, लैंड के साथ, जिसके साथ भी केतु बैठ जाए, जुपिटर के साथ बैठा है तो बच्चों के साथ खुशी। <clears throat> ये जहां पर भी केतु बैठ रहा है, शनि बैठा है, शनि के साथ बैठा है तो प्रोफेशनल ब्रेक दे रहा है। क्यों दे रहा है? क्योंकि डिससेटिस्फैक्शन कर रहे हैं। उसका ना सबसे अच्छा इलाज, सबसे बड़ा रेमेडी, सुबह उठिए, छत पे जाइए खुली हवा के अंदर, और ना उस टाइम पे थैंकफुल होइए उठते हुए सूरज को देख के, बोलिए कि धन्यवाद ये इतना अच्छा जॉब मिला, धन्यवाद इतने अच्छे बच्चे मिले, ये शरीर मिला। आप जब ग्रेटफुल होने लगते हैं ना, ग्रैटिट्यूड देने लगते हैं, तो केतु का असर कम हो जाता है। केतु ना डिससेटिस्फैक्शन है, पागल कर देता है, कुछ भी दे देगा ना फिर भी आपको लगेगा मिला नहीं अभी ना और मिल सकता था। ये ये ना गलती है केतु की। अच्छा मान लीजिए कि Lagna Lord को ना मार्स देख ले, मैं अभी और कॉम्बिनेशंस बताता हूँ आपको। मार्स देख ले, Lagna Lord आपको कुछ और है, मार्स देख ले। अब मार्स का काम क्या है ना, मार्स एंगर है। मंगल इतना स्ट्रांग प्लैनेट है, इतना स्ट्रांग प्लैनेट है कि उसका जो एंगर है ना झेलता नहीं है। तो आपको पता है कि मेरा तो पित्त बिगड़ना है, Lagna Lord कहीं मर्जी बैठ जाए उसको मंगल देख रहा है, आपको पता है कि जब भी इसकी दशा आएगी ना, और नेचुरली भी मेरा लगन का मालिक पीड़ित है, क्यों? मंगल देख रहा है। कोप जो है ना मंगल का, वो हटाए नहीं हटता, और वो इसलिए है क्योंकि आपने ना कुछ ना कुछ तो करा है जो भाइयों के अगेंस्ट है, दोस्तों के साथ परेशानी करी है, तभी तो मंगल का कोप है ना, मंगल का कोप झेलता नहीं है।
तो आप क्या कीजिए, मंगल का जब भी कोप लगे ना, मैं कहता हूँ बंदरों को खाना डालो। आप जंगल में जब घर बना देते हो तो आपने उनकी जमीन छीनी है, इस वहां पे घर बनाया है, तो उनको खाना देना आपका अधिकार, अब आपके ना उसमें है, दायित्व में है कि आपको देना चाहिए। आप जिस भी जगह पे रह रहे हैं ना, वहां पे चींटी है, गिलहरी है, चिड़िया है, पक्षी है, जितने भी लोग हैं ना, वो आपके दायित्व में आ गए हैं, उनको वहां से मत उठाइए और आप ना उनको लगातार खाना दीजिए। आप जब इनको खाना देते हैं ना, प्रकृति आपके हाथ से रिसोर्सेज निकलते हैं ना, खाना जाता है, तो पता है आपको ना और पैसा आना चालू होता है। बात पैसे के लिए मत कीजिए, आप ये सोचिए कि आप ना इनके कर्जदार हैं, आपने इनकी जगह ली है, आप इनको दीजिए, वापस दीजिए, लगातार देना इनको, बिना कुछ पूछे देना है। जितने भी जानवर आपके घर में आते हैं वो इसलिए आते हैं क्योंकि आप उनकी जगह पे रह रहे हैं, तो उनके हिस्से का खाना आपको दिया जा रहा है, इनको बांटिए, नहीं बांटोगे ना तो दिक्कत आएगी। मंगल का कोप और भरे बढ़ेगा। मंगल का कोप क्या है? दोस्त है। मंगल किसको बनता है? खून बनता है, ब्लड रिलेशन है। उन सबको काम आइए, उन सबके लिए कुछ ना कुछ देते रहिए। जुपिटर अगर खराब है क्या करना है? मंदिर में लगातार देना है, मंदिर के लिए कुछ ना कुछ करना है, मंदिर बनवाना है। जब कभी भी लगन के मालिक को शनि देखेगा तो शनि स्लगिश है ना, रिस्ट्रिक्शन कर देता है, होपलेस कर देता है, परेशानी करेगा, वात बढ़ा देगा, ये सब कुछ शनि करेगा लगन के मालिक को। मेंटली ना एकदम ड्रेन कर देता है शनि जिसके ऊपर आ जाए, क्योंकि वायु सी वायु तत्व का ग्रह मूल त्रिकोण है ग्यारह, फायदा नहीं होने देगा, फायदा होके भी आपको लगेगा कम मिला है, अभी कुछ नहीं मिला। तो शनि का जो डिसएडवांटेज है ना, इसको ठीक करने के लिए क्या कीजिए, जब भी शनि देख रहा हो आपके लगन के मालिक को, उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे सिर्फ और सिर्फ होप खोने के बजाय ये देखना है कि अब मेहनत कहाँ से करनी है, कि अब ग्राउंड जीरो से कहाँ से स्टार्ट करना है। डोनेशंस के, डोनेशंस करने के बजाय ना शनि के अंदर हम्बल होना सीखिए, झुक के रहना सीखिए, मीठा बोलना सीखिए। शनि ना बहुत कड़वा है, कड़वा उसको इसलिए बोला गया क्योंकि जब इंसान के अंदर बहुत अकड़ होती है ना तो वो कड़वा हो जाता है। आप जितना ज्यादा हम्बल हो जाएंगे ना, तो इसलिए शनि, शनि का सबसे अच्छा उपाय क्या है कि आप मंदिर में जाके या किसी पब्लिक प्लेस पे झाड़ू लगाइए, सेवा कीजिए। जो इंसान सेवा कर लेता है उसकी शनि अच्छा हो जाता है। बहुत सिंपल सा टेक्निक है। तो लगन का मालिक अगर शनि से पीड़ित है, आपको लगातार ड्रेन कर रहा है, नेगेटिव, मतलब शनि की पहचान ये है शनि वाले लोगों की, उनसे आप कुछ मर्जी बोल दो, दुनिया का सबसे अच्छा प्लान बता दो, वो बोलेंगे नहीं चलेगा। वो बिना ट्राई करे घर बैठे उन्होंने कभी जो करा ही नहीं उसको भी बोलेंगे नहीं चलेगा। तो ऐसे लोगों से ना उनको बोले आप एक काम कीजिए, थोड़े दिन ना सेवा कीजिए, लेकिन पसीना निकलता है ना, शॉर्ट जाता है बॉडी से, तो पॉजिटिविटी आती है।
तो ये आज का लेक्चर था। नेक्स्ट लेक्चर करेंगे सेकंड लॉ डिफरेंट हाउसेस में पैसा कैसे कंट्रोल होता है, क्या करना चाहिए ताकि कि रिसोर्सेज हमारे पास आए। हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you, bye bye.